नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV Uttar Pradesh और मैं हूं युधिष्ठिर उपाध्याय। कुछ नेताओं की ये आदत हो गई है कि उन्हें बवाल खड़ा करना होता है। वैसे तो ये नेता हर मुद्दे पर BJP को घेरने के लिए सामने आते रहते हैं, मगर ये खुद कानून का कितना पालन करते हैं इसके आए दिन सबूत सामने आते रहते हैं। और जब इन्हें कानून का पाठ पढ़ाया जाता है तो इस संविधान की दुहाई देने लगते हैं। दरअसल यूपी में चुनाव की तारीखों की घोषणा हो चुकी है, इसके साथ ही आचार संहिता भी लागू हो गई है। चुनाव आयोग ने कहा है कि कोई भी राजनीतिक दल या उम्मीदवार किसी भी तरह की रैली या जनसभा, रोड शो, पद यात्रा, साइकिल या बाइक रैली या फिर नुक्कड़ सभाओं जैसे आयोजन 15 जनवरी तक नहीं कर सकेगा। लेकिन इसके बावजूद भी कुछ नेता तानाशाही दिखाने से बाज नहीं आते। ऐसा ही कुछ किया Congress छोड़कर सपा का दामन थामने का ऐलान करने वाले Imran Masood ने। लेकिन योगी राज में उन्हें ऐसा करना भारी भी पड़ गया, क्योंकि यूपी पुलिस ने उन पर कानूनी डंडा चला दिया है। Saharanpur Police ने Imran Masood पर एफआईआर दर्ज की है। ये एफआईआर कोविड नियमों का पालन न करने और आचार संहिता के उल्लंघन को लेकर की गई है। ये केस 10 जनवरी को दर्ज किया गया है। Saharanpur Police के एसपी सिटी Rajesh Kumar ने इसकी पुष्टि की है। एसपी सिटी ने क्या कुछ कहा है, एक बार आप भी सुनिए।
Imran Masood द्वारा अंबाला रोड स्थित अपने आवास पर आज एक अपने समर्थकों की मीटिंग बुलाई गई थी, जिसमें काफी भारी भीड़ हो गई थी। उनके द्वारा इस मीटिंग के आयोजन की पूर्ण अनुमति नहीं ली गई थी, जबकि पूरे प्रदेश में आदर्श आचार संहिता चुनाव की लागू है। इसके अलावा कोविड उन्नीस के दृष्टिगत जो गाइडलाइंस है उसका भी पालन नहीं किया जा रहा था। भीड़ थी, मास्क नहीं लगाए थे, सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान नहीं रखा जा रहा था। इसको दृष्टिगत एसएचओ कुतुबशेर द्वारा थाना कुतुबशेर पर Imran Masood सहित दस लोगों को नामजद करते हुए कुल 300 अन्य अज्ञात समर्थकों के खिलाफ आईपीसी और महामारी अधिनियम के धाराओं के अंतर्गत एक अभियोग दर्ज किया गया है।
तो इस तरह से Imran Masood को तानाशाही दिखाना भारी पड़ गया है। सोचिए, जब पूरे प्रदेश में आदर्श आचार संहिता लागू है, फिर भी अपने घर पर मसूद ने अपने समर्थकों की मीटिंग बुलाई, जिसमें भीड़ भारी थी। ना तो लोगों ने मास्क लगाए और ना ही सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया। इसलिए Imran Masood समेत 10 लोगों को नामजद करते हुए पुलिस ने 300 उनके समर्थकों पर धारा एक सौ अठासी, एक सौ इकहत्तर एच, दो सौ उनहत्तर, दो सत्तर और महामारी अधिनियम की धारा तीन चार के तहत मुकदमा दर्ज किया है। इस मामले में शिकायतकर्ता खुद थाना प्रभारी पीयूष दीक्षित हैं। मामले की जांच की जा रही है। दरअसल Imran Masood साल 2014 से पहले सपा में थे। 2014 के लोकसभा चुनाव के दौरान वो Congress में शामिल हुए थे। Imran Masood की बिठाई गोटियों के दम पर ही 2017 के विधानसभा चुनाव में Congress को दो सीटें मिली थी। इस बार Imran Masood ने BJP को हराने के लिए Samajwadi party का साथ देने की बात कही है। Imran Masood पहले से ही अपनी पार्टी Congress का विधानसभा चुनाव में Samajwadi party से गठबंधन की बात करते रहे थे, लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई। Congress इस बार विधानसभा का चुनाव अकेले लड़ रही है, जिसके बाद उन्होंने सपा में जाने का मन बना लिया था। इसी को लेकर उन्होंने अपने घर पर समर्थकों की बैठक बुलाई थी, जिसमें जमकर कोरोना गाइडलाइंस और आचार संहिता की धज्जियां उड़ाई गई। इसीलिए अब उन पर केस दर्ज किया गया। देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।